आईए फिर से एक बार सौतन की ओर चलते हैं, सावन कुमार दाक की फिल्म राजेश जी जैसे मकमल अदाकार के लिए ये एक आदर्श फिल्म सावित हो गई क्योंकि सारे भावनात्मक और नाटकिये जो बांग थे, वो निकाल दिये गए एक कहानी वही थी, लेकिन उसकी ट्रीटमेंट बिलकुल अलग थी, राजेश खन्ना, टीना मुनिम और पत्मिनी कोलहपुरे जैसे कलाकारों ने अपने किर्दारों को बखु भी जीया और पतकता भी ऐसी थी कि राजेश खन्ना जी के किर्दार को बहुत बढ़ावा मिल गया आईए मैं आमत्रित करती हूँ आलोग जी को और आलोग जी के साथ संपदा जी को वो गाना सुनाने के लिए जो हर गली हर कूचे बचता था शायद मेरी शादी का हया शायद मेरी शादी का हया दिल में आला है इसी लिए मम्मीन मेरी तुम्हे बुलाया है शायद मेरी शादी का हया शायद मेरी शादी का हया दिल में आला है इसी लिए मम्मीन मेरी तुम्हे बुलाया है पंची अकेला दे तुम्झे ये जाल बिछाया है इसलिए मम्मी ने तेरी मुझे चाई पे बुलाया है जो झाल बिछाया है थीक तुम चार बजे घर चले आना मेरा हाथ मांग लेना सरण शर्माना थीक तुम चार बजे घर चले आना मेरा हाथ मांग लेना सरण शर्माना साथ खेरे मेरे संग सपने देख रही हो खिली हो भूप में तारे देख रही हो अरे नहीं नहीं बापा चाय नहीं पीना क्यों क्यों तौपा मेरी तौपा माप कर देना किनी अरा ओपर तो हाई अपना दिल आया है इसलिए मम्मी ने मेरी तुम्हे चार बुलाया है पंची अकेला देख मुझे जाल बिछाया है इसलिए मम्मी ने तेरी मुझे चार बुलाया है व्हों पंची अरेख म्मी ने डालाया है दिल लगी रो करो छेड़ना हमको सनम हाँ कहो घर करो तुमको मेरी खसम दिल लगी रो करो छेड़ना हमको सनम हाँ कहो घर चरो तुमको मेरी खसम दान मन मान हम खुम्त मरते हैं प्यार तुम ठीक है शादी से डरते हैं तर शादी से पहले दो सब अच्छा लगता है तर सारी उमर पहले तो रोना पड़ता है इन अना और पर तो हाए अपना दिल आया है इसलिए मम्मी ने मेरी तुमें चाय पे बुलाया है पंछी अकेला देखु मुझे ये जाल बिछाया है इसलिए मम्मी ने तेरी मुझे चाय पे बुलाया है शायद मेरी शादी का हरा दिल में आया है इसलिए मम्मी ने मेरी तुमें चाय पे बुलाया है तुमेल मेरी कासा, आउगे ना ये जाजी ने, तैए कासा का अजए आउगा अजया झाल